नमस्कार दोस्तों, हमारे बैच शून्य से शिखर के fitter थ्योरी प्रथम वर्ष के पार्ट 3 में आपका स्वागत है। आज हम पार्ट 3 में हैमर से संबंधित सभी क्वेश्चन सोल्व करेंगे। पहला क्वेश्चन है, स्लेज हैमर निम्न में से अधिकतम कितने वजन में होते हैं? जो स्लेज हैमर होते हैं जिन्हें गण बोला जाता है, उनका वजन पूछा है क्वेश्चन में कि जो स्लेज हैमर है वो अधिकतम कितने वजन में पाए जाते हैं। तो स्लेज हैमर हमारे अधिकतम 10 केजी वेट में पाए जाते हैं। इनका वेट होता है 2 केजी से 10 केजी के बीच। ओके, तो क्वेश्चन ये भी पूछा जा सकता है कि स्लेज हैमर कितने वजन तक पाए जाते हैं, तो वो आंसर होगा हमारा 2 केजी से 10 केजी के बीच स्लेज हैमर पाए जाते हैं। इनका कार्य भारी कार्यों के लिए प्रयोग में लिए जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, फिनिश्ड पार्ट पर चोट लगाने के लिए प्रयुक्त हैमर हैं। जो फिनिश पार्ट होते हैं हमारे, उनके ऊपर अगर चोट लगानी हो तो हम कौन से हैमर का प्रयोग करेंगे? Lead hammer, soft hammer, sledge hammer, raw hide hammer. तो अगर फिनिश पार्ट है तो उनके ऊपर हैमर की चोट लगने पर उनके सरफेस के ख़राब होने का डर रहता है, इसलिए वहाँ पर हम सॉफ्ट हैमर का प्रयोग करेंगे, जिससे उनकी सरफेस पे कोई भी नुकसान नहीं होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, स्ट्रेट पिन हैमर की पिन होती है। जो हमारे हैमर पिन के अनुसार तीन प्रकार के होते हैं, cross pin, straight pin, ball pin. तो उसमें जो स्ट्रेट पिन हैमर होता है उसकी पिन की आकृति क्या होती है? हैंडल के समकोण पर, हैंडल की सीध में, हैंडल के क्रॉस में, हैंडल की ओर मुड़ी हुई। तो उसमें हमारे हैंडल की पिन होती है वो हैंडल की सीध में बनी होती है, इसलिए इसे स्ट्रेट पिन हैमर कहते हैं। नेक्स्ट है क्रॉस पिन हैमर की पिन होती है। तो इसमें ऑप्शन है हैंडल के कोण में, हैंडल की सीध में, हैंडल के क्रॉस में, हैंडल की ओर मुड़ी हुई। इनके नाम से ही आंसर हो जाता है, जैसे स्ट्रेट पिन में स्ट्रेट सीध में, उसी प्रकार क्रॉस पिन हैमर की पिन हो जाती है हैंडल के क्रॉस के अंदर। ऑप्शन सी हमारा राइट हो जाएगा। इनके आगे डायग्राम से भी संबंधित क्वेश्चन है, तो वहाँ पर आपको पूरा कंफर्म हो जाएगा कि इनकी आकृति क्या होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से असेंबली शॉप में किस हैमर का प्रयोग किया जाता है? जो हमारी असेंबली शॉप होती है जहाँ पर दो पार्टों को आपस में जोड़ा जाता है उसे असेंबली शॉप कहा जाता है, वहाँ पर किस हैमर का प्रयोग किया जाता है? Raw hide hammer, ball pin hammer, soft hammer, cross pin hammer. जो हमारे दो पार्ट हैं, जैसे कोई भी मशीनरी पार्ट है उनको आपस में जोड़ना है, तो जो मशीनरी पार्ट है वो परिशुद्ध रूप से बने हुए होते हैं। तो अगर उन पे हम कोई भी हार्ड मेटल के बने हुए हैमर का प्रयोग करेंगे तो उनकी फिनिशिंग पे प्रभाव पड़ेगा, इसलिए वहाँ पर हम असेंबली शॉप में सॉफ्ट हैमर का प्रयोग करेंगे उनको आपस में फिटिंग करने के लिए। राइट आंसर हमारा सी हो जाएगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, स्लेज हैमर निम्न में से अधिकतम कितने वजन में होते हैं? ये क्वेश्चन रिपीट है तो पहले भी बता चुके हैं, इसका वजन 10 केजी अधिकतम होता है। ओके, नेक्स्ट है स्लेज हैमर का मुख्यतः प्रयोग किया जाता है। जो हमारे स्लेज हैमर हैं, जो गण, उसका मुख्यतः प्रयोग कहाँ पर किया जाता है? सामान्य कार्यों के लिए, कारपेंटर के कार्यों के लिए, सीट मेटल कार्यों के लिए, फोर्जिंग कार्यों के लिए। तो हमारा राइट आंसर हो जाएगा फोर्जिंग के कार्यों के लिए। जो ब्लैक समिति के कार्य हैं, लोहारगिरी बोला जाता है जिसे हिंदी में, वहाँ पर हमारे स्लेज हैमर गण प्रयोग में लाए जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हैंड हैमर के पिन और फेस निम्न में से किस आकार के होते हैं? जो हैंड हैमर होता है उसका पिन और फेस, हैमर के दो चीज़ होती हैं, एक तो पिन होती है और एक फेस होता है, जिनको हार्ड व टेम्पर किया जाता है। तो इसने पूछा कि हार्ड हैंड हैमर जो हाथ के द्वारा प्रयोग में लिए जाते हैं, उनका पिन और फेस की आकृति क्या होती है? तो आकृति उनकी होती है पिन और फेस फ्लैट होते हैं उनके आपस में, दोनों के उनकी आकृति बनाते हैं। ये हमारा हैंड हैमर हो गया, ये हैंडल लगा हुआ है, तो इनके फ्लैट आकृति में मिलेंगे पिन और फेस। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कई बार हैमर का फेस मशरूम हो जाता है जिसका संभावित कारण है। जो हमारा हैमर है उसका फेस कई बार मशरूम हो जाता है। मशरूम का क्या अर्थ है? फैल जाना। हमारे हैमर का सिर है वो फैल जाता है फेस, तो उसका क्या कारण है? हार्डनिंग और टेम्परिंग उचित न होना, टेम्परिंग का उचित न होना, एलिंग नीलिंग हो जाना, इनमें से कोई नहीं। जो हमारे हैमर होते हैं उनकी फेस और पिन दोनों को हार्ड वह टेम्पर किया जाता है। अगर उनको हार्ड वह टेम्पर न किया जाए तो उनके फेस और पिन मशरूमिंग हो सकते हैं, फैल सकते हैं। इसलिए हमारा ऑप्शन ए राइट आंसर हो जाएगा। हार्डिंग और टेम्परिंग को उचित नहीं किया गया है, इसलिए उसका फेस मशरूम हो चुका है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हैमर का वर्गीकरण उसके खाली स्थान के अनुसार होता है। जो हमारे हैमर होते हैं उनका वर्गीकरण हम किसके अनुसार कहते हैं? पिन के अनुसार, भार के अनुसार, आकृति के अनुसार, भार वह पिन के अनुसार। राइट आंसर हो जाएगा हमारे भार वह पिन के अनुसार, क्योंकि कोई भी हैमर होता है उसके हमें दो चीज़ वर्गीकरण के समय दो चीज़ बतानी पड़ती है, एक तो उनकी पिन की आकृति और एक उसका वजन, जैसे cross pin, ball pin, straight pin. और वजन में हमें बताना पड़ता है सौ ग्राम है, ढाई सौ ग्राम है या पाँच सौ ग्राम का हैमर है। तो राइट आंसर हमारा डी हो जाएगा, भार वह पिन के अनुसार। नेक्स्ट क्वेश्चन है, लेड के बने हथौड़े होते हैं। जो लेड है सीसा, उसके बने हथौड़े कैसे होते हैं? नरम हथौड़े होते हैं, बाल पिन हथौड़े होते हैं, मार्किंग हथौड़े होते हैं, उपरोक्त में से कोई नहीं। तो लेड से बने हथौड़े हमारे नरम हथौड़े होते हैं, सॉफ्ट हैमर इनको बोला जाता है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, लकड़ी से कील निकालने के लिए प्रयुक्त हैमर है। जो लकड़ी के अंदर अगर कील गड़ी हुई है तो उसको हमें निकालने के लिए किस हैमर का प्रयोग किया जाता है? लकड़ी से कील निकालने के लिए किस हैमर का प्रयोग किया जाता है? ऑप्शन ए है कला हैमर, बी है स्लेज हैमर, सी है घन, डी है नरम हैमर। तो हमारा राइट आंसर हो जाएगा कला हैमर। लकड़ी से कील निकालने के लिए कला हैमर का प्रयोग किया जाता है, जो सेटरिंग उद्योग में प्रयोग में ली जाती है कला हैमर, जिसका दूसरा नाम भी है, कई जगह आपको जम्बूर लिखा हुआ मिल जाएगा, जम्बूर भी बोला जाता है इसे हिंदी में, इंग्लिश में कला हैमर बोला जाता है। नेक्स्ट है, फिनिश्ड पार्ट पर चोट लगाने के लिए प्रयुक्त हैमर है। जो फिनिश्ड पार्ट है हमारे, उनके ऊपर चोट लगाने के लिए सॉफ्ट हैमर का प्रयोग किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वाइस के स्पिंडल में थ्रेड कटी होती है। कि वाइस का क्वेश्चन भी है साथ में, जो हमारी वाइस है, पेंच वाइस है या दूसरी वाइस है, उसका जो स्पिंडल होता है, उस स्पिंडल के कारण हमारी जो मूवेबल जा है वो गति करती है आगे पीछे। तो जो स्पिंडल है उसके ऊपर कौन सी थ्रेड कटी होती है? स्क्वायर थ्रेड। हमारे स्पिंडल के ऊपर कटी होती हैं square thread. Okay, next question है, बाल पिन हैमर की पिन की आकृति होती है। जो बाल पिन हैमर है उसके पिन की आकृति क्या होती है? तो पिन की आकृति उसकी हो जाएगी गोल। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, क्रॉस पिन हैमर की पिन होती है। पिन के अनुसार हैमर तीन प्रकार के हैं, पहले भी बता चुके हैं, straight pin, cross pin, ball pin. तो ये जो क्रॉस पिन हैमर की पिन होती है, हैंडल के कोण में, हैंडल की सीध में, हैंडल के क्रॉस में, हैंडल की ओर मुड़ी हुई, तो ये हो जाएगा हैंडल के क्रॉस में। स्ट्रेट पिन क्रॉस पिन की हो जाएगी हैंडल के क्रॉस में। अगर पूछा जाए स्ट्रेट पिन की तो हैंडल की सीध में हो जाती है और हैंडल की ओर मुड़ी हुई हमारे क्लाइमर जम्बूर की होती है। तो हमारा राइट ऑप्शन है सी, हैंडल के क्रॉस में। नेक्स्ट है, स्ट्रेट पिन हथौड़े से, स्ट्रेट पिन हथौड़े से किया जाता है, क्या कार्य किया जाता है? चैनल ग्रूव बनाए जाते हैं, गहराई बनाई जाती है, धातु की साइडों में फैलाते हैं, एंगल सीधे किए जाते हैं। तो स्ट्रेट पिन हथौड़े से धातु की साइडें फैलाने के लिए प्रयोग किया जाता है। सी ऑप्शन हमारा राइट हो जाएगा, धातु की साइडें फैलाने के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, हैमर का वह प्रकार जिसका वजन तीन से नौ किलोग्राम तथा जिसमें लकड़ी का लंबा हत्था लगा होता है, जो कि फोर्ज शॉप में प्रयोग किया जाता है। हैमर का वह कौन सा प्रकार है जिसका वजन तीन से नौ के जी तक होता हो, जिसमें लकड़ी का एक लंबा हत्था लगा होता है। तो पहले भी हम डिस्कस कर चुके हैं इस क्वेश्चन के बारे में। तो ये हो जाएगा हमारा स्लेज हैमर।
कई बुक में तीन से नौ के जी तक दिया हुआ है और कई में दिया हुआ है दो के जी से दस के जी तक, तो कंफ्यूज नहीं होना है। तीन से नौ के जी भी मिल सकता है आपको, दो से दस के जी भी मिल सकता है। और एक बात और याद रखनी है, जो स्लेज हैमर हैं इनके हैंडल की लंबाई पूछी जाती है, तो इनके हैंडल की लंबाई हो जाती है बासठ सेंटीमीटर तक इनके हैंडल की लंबाई होती है। और जो हमारे हैंड हैमर हैं उनके हैंडल की लंबाई बत्तीस सेंटीमीटर तक होती है। तो दो ये क्वेश्चन भी मोस्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, चित्र में प्रदर्शित हथौड़े के शीर्ष को पहचानिए। जो पिन के अनुसार हमारे हथौड़े तीन प्रकार के होते हैं, उनमें से एक प्रकार है, तो कौन सा प्रकार है हथौड़े का, चित्र को देख के बताना है। ये आरआरबी अहमदाबाद में पूछा हुआ है असिस्टेंट लोको पायलट 2014 के अंदर। तो ये हमारा बाल पिन हैमर है। इसकी जो पिन की आकृति है वो बाल की आकृति की है। ये इसकी पिन है और ये इसका नीचे का भाग है, फेस है। तो ये बाल पिन हैमर है। नेक्स्ट है, मैलेट को खाली स्थान से बनाया जाता है। जो मैलेट होते हैं उनको किससे बनाया जाता है? आरआरबी इलाहाबाद में पूछा हुआ है लोको पायलट के अंदर। तो जो मैलेट हमारे हैं वो हार्ड लकड़ी से बनाए जाते हैं। हार्ड लकड़ी के हथौड़े जो भी होते हैं उनको मैलेट बोला जाता है। नेक्स्ट है, निम्न में से किस हथौड़े को भारी पिटुआ कार्य के लिए प्रयोग किया जाता है? वह कौन सा हैमर है जिसका प्रयोग भारी कार्यों के लिए किया जाता है, पिटुआ कार्यों के लिए? लोको पायलट में पूछा हुआ क्वेश्चन है ये भी 2004 के अंदर। तो भारी कार्यों के लिए हो जाएगा स्लेज हैमर हमारा। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, मार्किंग कार्य के लिए इंजीनियरिंग द्वारा प्रयुक्त हथौड़े का वजन होता है। वेरी मोस्ट क्वेश्चन है, हैमर से बहुत बार पूछा जा चुका है आईटीआई एग्जाम और कंपटीशन एग्जाम के अंदर भी। मार्किंग के कार्य के लिए जब मार्किंग करते हैं उस समय हथौड़े के कितने वजन का हथौड़े का प्रयोग किया जाता है, तो उसके लिए 250 ग्राम के हथौड़े का प्रयोग किया जाता है। आरआरबी भोपाल लोको पायलट के अंदर 2010 में पूछा हुआ क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, चित्र में दिखाए गए हथौड़े में कला हथौड़े को पहचाने। डायग्राम दिया हुआ है, इसके अंदर से हमें कला हथौड़े, जिसको हिंदी में बोलते हैं जम्बूर हैमर, को पहचानना है। तो हमारा चार हैमर है इसके अंदर। पहला हैमर है ये बाल पिन हैमर है, दूसरा स्ट्रेट पिन हैमर है, इसकी पिन स्ट्रेट है बिल्कुल, ये हैंडल है, हैंडल के स्ट्रेट में पिन बनी हुई है तो इसका नाम है स्ट्रेट पिन हैमर। ये हमारा मैलेट हो गया और डी ऑप्शन हमारा राइट हो जाएगा कला हैमर जम्बूर हथौड़ा। तो जो ऑप्शन हमारा राइट है डी ऑप्शन है। पहला हैमर है बाल पिन हैमर, दूसरा है स्ट्रेट पिन हैमर, तीन नंबर है मैलेट, चार नंबर है जम्बूर कला हैमर।
नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, दर्शाए गए क्रॉस पिन हथौड़े के एक्स से लेबल भाग को पहचानिए। डायग्राम दिया हुआ है, इसमें एक्स से चिन्हित भाग को बताना है कि ये कौन सा भाग है। तो ये हमारे हथौड़े का चिक है, डी ऑप्शन है राइट हो जाएगा चिक, जिसे पोस्ट भी बोला जाता है, इसको पोस्ट भी बोल सकते हैं। ये फेस हो गया हथौड़े का, नीचे का भाग ये पिन है, ये आई होल हो जाएगा हमारा, और राइट आंसर हमारा हो जाएगा डी चिक। नेक्स्ट क्वेश्चन है, चित्र में दर्शित हथौड़े के भाग ए को पहचाने। चित्र दिया गया हुआ है बाल पिन हैमर का, इसमें प्रदर्शित ए भाग को पहचाने। अभी बैक डायग्राम में आपको बताया था चक्षु छिद्र, जिसे इंग्लिश में बोल देते हैं आई होल, तो ये इसका चक्षु छिद्र हो जाएगा जिसमें हैंडल लगाया जाता है। आई होल है जिसमें हैंडल, आई होल की आकृति पूछी जाती है कई क्वेश्चन में कि हैमर के आई होल की आकृति होती है वो अंडाकार होती है। ये क्वेश्चन भी याद रखना आपको, आई होल की आकृति अंडाकार पूछ लिया जाता है कि अंडाकार क्यों रखी जाती है, क्योंकि हैमर के कार्य करने पर हैंडल घूमे नहीं। इस प्रकार हमारे 25 क्वेश्चन इस थर्ड पार्ट के पूरे होते हैं। आशा करता हूँ आपको वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो को लाइक करिए और शेयर करिए। धन्यवाद।